जाहिन दोस्तों एहमद टेक्नोलोजी में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे IPV4 और IPV6 क्या है इनके बीच में अंतर क्या है ओलेवल एक्जाम के लिए काफी इंपोटेन टोपिक है यहां से एक्जाम में हर बार कोशन आता है अपको ध्यान से सुनना है और अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट बुक्स में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं दोस्तो ओलेवल एक्जाम में काफी कम समय अब आपके पास बचा है 23 मार्च को M1 R5 का एक्जाम होगा और आज 2 मार्च है यानि 20 दिन भी अब आपके पास 20 दिन आपके पास हैं तयारी करने के लिए 20 दिन में आप अच्छे से तयारी कीजिए ताकि ओलेवल एक्जाम को अच्छे ग्रेड से पहले ही परियास में क्वालिफाई किया जा सके ठीक है इस से जादे हम कुछ नहीं कहेंगे आपको महनत से पढ़ना है इन 20 दिन में आप महनत कीजिए आपका रिजल्ट अच्छा होगा वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि IP क्या है हम IP एडरस पढ़ रहे हैं IP4, IP6 पढ़ना चाते हैं तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि IP एडरस क्या है IP का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकोल एडरस इसको सोट में हम IP बोलते हैं, ठीक है? इसको सोट में हम IP बोलते हैं, दोस्तो हर computer का अपना एक IP address होता है घ ambos computer, जितने भी computer है, उनका अपना युक अलग IP address होता है जो internet पर उनकी पहचान के लिए use के जाता है एक address, एक same address, दो computer तो का address नहीं हो सकता ठीक है कहने का मतलब हर computer का अपना अलग address होता है एक same address दो computer का same address नहीं हो सकता उनके address में कुछ ना कुछ changes जरूर होता है ठीक है और यह address internet पर उपलब दोता है जो इनकी पहचान कराता है यहाँ पर मैंने आपको समझाने की पूरी कोशिश की है internet protocol letters को IP address के रूप में भी जाना जाता है यह है एक numerical label है जो computer network से जुड़े परतियक device को assign के जाता है जो communication के लिए IP का उप्योग करता है IP address किसी vicious network पर एक vicious machine के लिए एक पहचान करता के रूप में कार्य करता है मैंने आपको बताया जो IP address होता है वो computer की पहचान के लिए यूज किया जाता है IP address को IP number भी बोलते हैं और internet address भी इसको कहा जाता है उसके बाद IP address, addressing और packet scheme की तक्निकी प्रारूप को निर्थिष्ट करता है अधिकान्स network यानि ज्यादतर network IP को एक TCP यानि transmission control protocol के साथ जोड़ते हैं यह है एक destination और एक source के बीच virtual connection विक्षित करने की भी अनुमति आपको देता है अब हम देख लेते हैं IPv4 क्या है और IPv6 क्या है इनके बीच में अंतर क्या है IPv4 आइपी का पहला वर्जण था यह बनाइपी 4 दोस्तों यह आई पी का पहला वर्जण था वीका मतलब होता है वर्जण इसकी फूरी फुल्फिंध लएं इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जण फूर इनके पहला वर्जण था यह 1983 1983 में पहली बार ARPANET दोवारा इस्तमाल किया गया था आज IPV4 सबसे व्यापक यानि famous रूप से इस्तमाल किया जाने वाला IPV वर्जन है इसका उपयोग addressing system का उपयोग करके network पर device की पैचान करने के लिए किया जाता है जो मैंने भी आपको बताया है उसके बाद IPV4 32 bit का होता है यह सबसे important question है exam में O level में पूछता है MZU में कि IPV4 का address क्या है तो यह 32 bit का होता है IPV version 4 से लगबग 4 billion से अधिक network device को IP address provide की जा सकती है IP version 4 को अब तक की प्रात्मिक internet protocol माना जाता है यह version internet में connected device पर लगबग 94 यानि 94% इस्तिमाल किया जाता है अब आप सोच सकते हैं कि IPV4 का कितना महत्व है उसके बाद IPV6 के बारे में हम पढ़ लेते हैं IPV6 क्या है सबी device जो internet से connected है उनके पास एक unique IP address होता है मैंने आपको बताया हर computer के पास IP address होता है और आज के समय में लगबग सारे लोग internet इस्तिमाल करते हैं और आने वाले समय में इसकी संख्या और बढ़ेगी जिसका आर्थ है कि internet के लिए अर्बो IP address के आउशकता होगी और जैसा कि हम जानते हैं कि IPV6 version जो है 4 से केवल 4 billion तक ही network device को address दी जा सकती है इसी कमी को पूरा करने के लिए IPV6 को develop किया गया कहने का मतलब जो IPV4 है इसका और IPV6 है IPV6 को इसलिए बनाया गया क्योंकि IPV4 अब जो जिस तरह से जनसंक्या बढ़ रही है उस तरह से इनके आप पूर्ती नहीं की जा सकती इसलिए IPV6 को develop किया गया है ठीक है क्योंकि चार बिलियन तक ही नेटवर्क डिवाइस को आइप अडर्स दी जा सकती है इससे ज्यादा नहीं तो IPV6 का इसलिए develop किया गया ताकि और को भी और नेटवर्कों को और कंप्यूटर को आइप अडर्स दी जा सके ठीक है दोस्तो उसके बाद यह आइप इंटरनेट प्रोटोकोल का सबसे नवींदम याणि नया संस्क्राण आइप इवी 6 क्या है न्यू है और आइप इवी 4 पहला वर्जन था पुराना है आइप इवी 6 न्यू है इंटरनेट इंजिनियर्ट टास्क फॉर्स ने इसे 249 में अगर पूछे कि स्थापना कब हो थी तो 1994 की सुरुआत में शुरू किया गया था यह और अधिक इंटरनेट आइप इड्रस के आउशकता को पूरा करने के लिए यह नया आइप वर्जन को डेवलेप डेवलेप किया रहा है इसका उदेश यह उन कम्यों को पूरा कर 440 अंडिक लिए नेट वर्ट डिवाइस को यूनिक आयप अटरस प्रोवाईड किया जा सकता है ठेका कितनों को 3040 अंडिक लिए यूनिक इप अड्रस अचों सकता है IPv6 को IP Internet Protocol की अगली PD भी यूज़ कर सकती है जो आने वाली PD है जैसा कि हमने अभी तक जाना कि IPv4 और IPv6 दोनों ही एक परकार के IP address है IPv4 IP address में 32 बीट होती है जबकि IPv6 में 128 बीट होते है उसके बाद IPv4 address को colon से डोट से अलग किया जाता है जबकि IPv6 address को colon से अलग किया जाता है दोनों परकार के IP address का उपयोग network और उनसे जूड़ी हुई machine यानि जो computer है जितनी भी machine है उनकी पैचान करने के लिए इसका use किया जाता है इसका आप इसक्रिंशोट ले सकते हैं अगर अंतराय एक्जाम में तो इसी तरह से आप लिख सकते हैं इसमें 128 बीट होते हैं लंबाई का address होता है इसमें 32 बीट होते हैं लंबाई का address होता है यह इनकी ठीक है IPv6 address एक binary संक्या होती है जिसे hexadecimal में परदर्शित किया जाता है IPv4 address भी binary संक्या होती है जिसे decimal में परदर्शित किया जाता है इसमें fragmentation केवल sender के द्वारा की जाती है और इसमें fragmentation sender तथा forwarding router दोनों के द्वारा की जाती है यह mobile network के लिए ज्यादा अनुकूल है यह mobile network के लिए थोड़ा कम अनुकूल है इसमें header field की संक्या 8 है इसमें header field की संक्या 12 होती है इसकी सुरवात 1999 में होई थी और इसकी सुरवात 1991 में होई थी ठीक है तो यह common common सी ब option आएगा यह guarantee है तो आपको द्यान से इस वीडियो को देखिए एक बार ओर देखिए अगर आपको समझें नहीं आया है तो एक बार ओर देखिए और आगर आपका कोई confusion है कोई doubt है तो आप comment box में comment करके पूश भी सकते हैं ठीक है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक क प्लिजाहिन जया बारत